ओके जी, इस लेक्चर में हम देखेंगे कि missing values को इंप्यूट करने के क्या तरीकाकार है। इंप्यूट का मतलब होता है missing values को फाइंड करना, यानी कि डेटा कलेक्शन के वक्त जो पॉइंट्स आपने मिस कर दिए हैं, इज देयर एनी मेथड कि हम किसी तरीके से उन missing values को देख लें। और बिल्कुल there are many methods out there, कुछ मेथड्स मैं आपको बताने वाला हूं अभी। Let's look into the slides and then we will go and do some coding as well. Missing values को इंप्यूट करना क्यों जरूरी है? क्योंकि missing values का मतलब यह है कि डेटा कहीं कहीं मिसिंग है। और इसकी मिसाल मैं ऐसे देता होता हूं कि अक्सर औकात जब आप एक भुट्टा छल्ली लेके आते हैं घर पे, भुट्टा छल्ली का पता है, छल्ली भुट्टा जिसे हम बोलते हैं, वो आप लेके आए हैं घर पे, आप खाने से पहले वो छल्ली पूरी की पूरी एक डेटा फ्रेम है, और अगर उसके सारे दाने उस छल्ली के अंदर मौजूद हैं, इसका मतलब आपका डेटा कंप्लीट है। छोटा सा बच्चा आपके पास आया, कोई आपका भतीजा भतीजी हो सकते हैं या आपके घर में कोई बच्चा है, वो जब आ रहे हैं तो वो कहते हैं कि हमें, हमने भी खानी। आप कहते हैं अच्छा यहाँ से छोटी सी काटी कर लो, तो वो छोटी सी काटी कर लेते हैं। अब क्या हुआ है, वो जो छल्ली की एक कतार बनी होती है ना, जिसे हम कहते हैं फॉर एग्जाम्पल एक कॉलम बना होता है, दूसरा कॉलम बना होता है, तीसरा बना होता है, वो तीन चार कॉलम में से तीन चार दाने खा जाते हैं, क्योंकि उनके दांत छोटे छोटे होते हैं, वो तीन चार दाने उठा जाते हैं। वो जो तीन चार दाने मिस हो गए हैं ना, वो बेसिकली आपकी missing values हैं इन ए डेटा फ्रेम। तो अगर कोई बड़ा बंदा वहां पे काटी करेगा और वो बड़ी वाली छल्ली के दाने निकाल के ले जाएगा तो ज्यादा missing values होंगी। कभी ऐसा हुआ कि एक पूरे का पूरा कॉलम ही खाली हो, इतने प्यार से कोई छल्ली खाता नहीं है? क्या ख्याल है, कभी किसी ने खाई है इतने प्यार से? वो जिन्हों कहते हैं ना घेर के छल्ली खाना, वो कर सकते हैं ऐसे। क्या बीच में से दाने निकाल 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 के एक लाइन बना लें, उन्होंने घेरन लग जाओ बाद चों। पंजाबी में इसको घेरना घेरना कहते हैं, urdu में घेरना कहते होंगे। बाय the way वो जो चीज ऐसे आप उंगलियों के साथ ऐसे ऐसे करके खाते हैं। तो missing values जब भी होती हैं वो रैंडम होती हैं, कभी ऑर्गेनाइज्ड वे में missing values नहीं होती। अगर ऑर्गेनाइज्ड वे में missing values हों तो बेसिकली आपने बाद में कोई कॉलम ऐड किया होता है, पहले नहीं होता आपके डेटा कलेक्शन के वक्त। ठीक है, जब भी कोई मिसिंग वैल्यू होती है, missing values तब देखी जाती हैं जब वो पूरे के पूरे डेटा में से कुछ values मिसिंग हो। अगर पूरी एक कितार ही खाली है तो वो कितार को हमने निकाल देना। By the way we will see now missing values को इंप्यूट कैसे किया जाता है। मेरे तो मुंह में पानी आ गया, वो मसाला लगा के ऊपर जो छल्ली होती है ना वो बड़ी टेस्टी होती है। खैर, missing values, absent data points in a class for certain observations और वेरिएबल्स। ठीक है, absent data points in a data set for certain observations और वेरिएबल्स।
जो मैंने आपको अभी बात समझाई। जैसे अभी चैट के अंदर एक बंदा कह रहा था सर जी वो फलां बंदा नहीं आया, वो ये आपस में दोस्त हैं, एक दूसरे को बताते रहते हैं कि वो नहीं आया, वो नहीं आया, वो नहीं आया, तो वो एब्सेंट है। जैसे क्लास के अंदर पचास कुर्सियां लगी हों और बीच में से रोल नंबर पच्चीस मिसिंग हो, अड़तीस मिस हो, फोर्टी फोर मिस हो, तो ये missing values होती हैं, ठीक है। ऐसा तो नहीं हो सकता पूरी क्लास मिस हो और आपके सारी क्लास missing value है, ऐसा कभी हुआ नहीं, वो डेटा ही नहीं होता। ओके, सो इसको क्यों हम इम्प्यूट करते हैं, वजह क्या पड़ी, कौन सी सरदर्दी बन गई? आउटलायर्स को तो हमने देखा था, लेकिन इनको क्यों हम इम्प्यूट करते हैं? मॉडल एक्यूरेसी को इंक्रीज करने के लिए। मॉडल मतलब एआई, मोस्ट एल्गोरिथम्स या एआई की ऐप को बनाने के लिए can you, uh, can not handle missing values directly. अगर missing values हैं किसी डेटा में तो ज्यादातर मॉडल्स उसको नहीं चला सकते, उसको रन नहीं कर पाएंगे, वो एरर्स देंगे और वो जो एरर्स होंगी वो आपके लिए मसला खड़ा करेंगी और वो आपको इनएक्यूरेट प्रेडिक्शंस देंगी। मिसाल के तौर पे मैं मॉडल को ट्रेन करने के लिए कोई डेटा दे रहा हूं और डेटा देते वक्त मैंने अक्सर तस्वीरों के लेबल नहीं दिए और मैंने बिल्लियों की तस्वीरें दी हैं एक एआई ऐप को, और बाद में एक बिल्ली मैं सामने ला के रख रहा हूं और उससे पूछ रहा हूं ये बिल्ली है, वो कहेगी नहीं ये बिल्ली नहीं है, ठीक है। तो वो इनएक्यूरेट आपको प्रेडिक्शन दे रही है, यानी कि आप एक missing values के ऊपर जो ट्रेन डेटा होगा, जो ट्रेंड मॉडल होगा, वो आपको गलत इंफॉर्मेशन देगा और एआई की दुनिया में गलत इंफॉर्मेशन का कोई भी मान सम्मान नहीं है, कोई वैल्यू नहीं देता उसे। गलत इंफॉर्मेशन अगर आप मॉडल जितना मर्जी टाइम लगा के बना ले, अगर वो एक प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर रहा, वो मॉडल मॉडल ही नहीं है, ठीक है। The next thing, bias and misrepresentation. Missing data can induce biases. Bias का मतलब पता क्या होता है? ਅੰਨ੍ਹਾ ਵੰਡੇ ਮੱਠੀਆਂ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਹੜੱਪਣਿਆਂ ਨੂੰ ਦਵੇ। नहीं समझ आई? मिसाल के तौर पे कि एक अंधा है, उसको किसी ने लगा दिया कि यार तुम ये चीजें बांटो। वो अंधा इस वजह से उसको दिए गई हैं कि ये अपनों को देखे बगैर सभी को बराबर में तकसीम करेगा, लेकिन वो फिर भी अपनों को दे ही जा रहे हैं। तो अक्सर औकात क्या होता है, missing data जो होता है ना, वो बाइसनेस इंट्रोड्यूस कर देता है, यानी कि एक तो वो खुद नहीं है, ऊपर से वो क्या करेगा, बाइसनेस प्रोड्यूस कर देगा। कैसे? जहां पे डेटा मौजूद है, मॉडल जो है उस तरफ ज्यादा झुकाव करेगा, यानी कि मॉडल वहां से वैल्यू ज्यादा लेगा। समझ आई बात की? Especially if non random, potentially leading to misleading insights. Non random जो होता है, यानी कि जो मैंने आपको मिसाल दी ना, छल्ली के अंदर से एक पूरी की पूरी लाइन मिसिंग हो, वो नॉन रैंडम है, वो ऑर्गेनाइज्ड वे में मिसिंग है। या मिसाल के तौर पे अब मैं यहाँ पे बात करूंगा without any affiliation to anything, अक्सर औकात हमने सालों लगा के रिकॉर्ड जमा किया होता है, बाद में मिसिंग हो जाता है आग की नजर होने के बाद।
तो वो ऑर्गेनाइज्ड वे में मिसिंग हो रहा है। अब उस मिसिंग वैल्यू को हम कहां से पूरा करेंगे? Those missing values can not be imputed. तो इस तरह डेटा के अंदर काफी missing values होती हैं जो बिल्कुल ही ऑर्गेनाइज्ड वे में खत्म हो गई होती हैं, उनकी वजह से पूरे के पूरा डेटा खराब होता है। अब हमारे इस कोर्स के अंदर काफी लोग ऐसे हैं जो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के भी हैं, ठीक है, मैं उनके नाम नहीं यहाँ पे लूंगा, but they are from there. तो उन लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि ये missing values का कुछ करें, डेटा एक्यूरेट लेके आए। सेंसस हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, और एक आजकल हाइप बनी हुई है कि जी बलोचिस्तान का डेटा एक्यूरेट नहीं है। क्या आपको पता है इस न्यूज का? एज ए data scientist मैं ऐसी चीजों पे थोड़ी बहुत नजर रखता हूँ, तो इस चीज को चेक कीजिएगा। बलोचिस्तान वाले कह रहे हैं कि हमारी पॉपुलेशन इंक्रीज की है और हमारी सीटें ज्यादा होनी चाहिए। So just look into this news और आपको समझ आएगा कि missing values कितना बड़ा काम खराब कर रही है, यानी कि पूरा ऑर्गेनाइज्ड वे में मिसिंग कर दिया है काम, सेंसस ही कम किया है, पॉपुलेशन कम है तो M N As, M P As की सीटें कम होंगी ऑब्वियसली, तो इस, इस बेस पे वो सारा काम कर रहे हैं। इसको ऑर्गेनाइज्ड मिसिंग वैल्यू बोलते हैं। खैर वो बाइसनेस होगी ना, कैसे बाइसनेस होगी? अब वो जो एक दो सीटें बलोचिस्तान में जानी थी, क्या हो गया उनका हाल? Now they are more populated areas, लेकिन सीटें कम है। So this is what happening with these things. By the way, इस पे ज्यादा मैं गुफ्तगू नहीं करूंगा। डेटा क्वालिटी, जब एक डेटा में missing values होते हैं उसकी क्वालिटी कम होती है, डेटा पूरा नहीं होता, आधा अधूरा डेटा होता है, और आधा अधूरा डेटा होगा तो आधा अधूरा मॉडल होगा, आधा अधूरा मॉडल होगा तो आधा अधूरा आपका फाइनल ईयर प्रोजेक्ट या फाइनल प्रोजेक्ट होगा, ठीक है। तो इस वजह से ये सारी चीजें बड़ी मैटर करती हैं। At the end efficient resource use, अगर आप कंप्यूटेशन पावर या जब आप मॉडल बनाते हैं उसके ऊपर ज्यादा खर्चा नहीं करना चाहते तो इन चीजों को पहले ही डील करना स्टार्ट कर दें, वरना उन missing values की वजह से डेटा और imputation बहुत ज्यादा पावर ले जाएगी। आप में से कितने लोगों को पता है कि चैट जीपीटी के पीछे बड़े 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 सिस्टम्स चल रहे होते हैं? ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पे लिख रहे हैं और आपको रिजल्ट मिल रहा है, नहीं, पूरे पूरे डेटा सेंटर्स हैं, पूरी पूरी मशीनरी है, सुपर कंप्यूटर्स चल रहे हैं, और उनके एक दिन में वो अच्छा खासा पैसा खर्च कर रहे हैं सिर्फ कंप्यूट करने का मॉडल को। जीपीटी फोर और भी खर्च रहा है, इसी तरह गूगल है, इस तरह अमेजोन है। आपको क्या लगता है कि गूगल जो आप लिखते हैं आपके पास रिजल्ट आ जाते हैं, is it working without any imputation या पीछे कोई कंप्यूटेशन पावर नहीं है? बिल्कुल है, और बहुत बड़े बड़े सिस्टम है। जस्ट इमेजिन अगर आप कोई मॉडल ट्रेन कर रहे हैं और आप इस बड़ी कंपनी में हैं, तो आप missing values को पहले हैंडल करेंगे, बाद में मॉडल ट्रेन करेंगे। क्यों? क्योंकि आपने पावर बचानी है। At the end power comes with the cost, और आप पैसे बचा रहे हैं, ठीक है। Then at the end improved decision making, यानी कि जो आपने डिसीजन को बनाना है, मुझे एक बात बताएं, एक आपके पास खराब डेटा है, एक सही डेटा है, किस डेटा का डिसीजन अच्छा होगा? आजम भाई मेरी बात सुन लें, फिर घर वालों की सुनिएगा। किस चीज का डेटा अच्छा होगा और डिसीजन अच्छा होगा?
ऑब्वियसली उस चीज का जो missing values के बगैर है, आउटलायर्स के बगैर है, क्लीन्ड काबिल डेटा है। वो हमारे बुजुर्ग कहा करते थे, बेटा काबिल बनो, दौलत पीछे पीछे होगी। लेकिन आजकल वो भी नहीं हो रहा। I am just kidding by the way. काबिल बंदा हो तो सब कुछ पीछे पीछे होता है, बस खुद पीछे पड़ना पड़ता है बाद में। सो, पाकिस्तान के जो हालात हैं इस वक्त, पाकिस्तान के डेटा के अंदर इतनी missing values है ना इस वक्त, आप पाकिस्तान को कोई भी डेटा उठा के देख लें, ऑर्गेनाइज्ड वे में missing values हैं। So people are working a lot, let's see क्या बनता है क्या नहीं बनता। वहां पे तो वेदर की एक्यूरेट प्रेडिक्शन भी हमें कम ही मिलती है, बट वी विल सी, इंशाल्लाह हम इंप्रूव करेंगे कुछ फ्यूचर के अंदर। अब देखते हैं मेथड्स कौन कौन से हैं। लो जी, ये रहे मेथड्स आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे। आप कौन बनेगा करोड़पति नहीं हम खेल रहे हैं यहाँ पे, by the way I am just saying कि ये मेथड है। सबसे पहले जहां पे missing values ज्यादा हैं, उठा के बाहर फेंको जो उस कॉलम को। पहला काम, ड्रॉप missing values. जहां पे missing values ज्यादा हैं उस कॉलम को उठा दो। अगर वो रोज में है missing values, उन रोज को उड़ा दो। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक कॉलम में बहुत ज्यादा मिसिंग है वो कॉलम उड़ा दो। अगर रोज में मिसिंग है और वो रोज दो से तीन है उनको उड़ा दो। ये एक तरीका है, एक तरीका है, मैं ये नहीं कहता कि यही लगाना है। This is one of the methods. Second one, mean से इंप्यूट कर लो, यानी कि अगर आपके पास एक सेल की हाइट नहीं है तो आप एवरेज हाइट से उसे रिप्लेस कर दो। आप कहो कि इसकी भी 5.5 ही है। समझ आई बात की? आप एवरेज से रिप्लेस कर दें। सेकंड वन इज median से रिप्लेस कर दें। ये हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि these are the things which are centre of the data. ज्यादा का झुकाव उस पॉइंट पे हो रहा है तो इसका भी उस पे हो सकता है। देन आप मॉड से इंप्यूट कर दें, यानी कि mode value, most frequent value से इंप्यूट कर दें। देन कांस्टेंट वैल्यू से imputation करें, यानी कि आप खुद बताएं कि ये वैल्यू रखो यहां पे। अक्सर औकात ऐसा भी होता है कि आपको पता होता है ये मिसिंग था, बता दें कि ये रखो। लीनियर इंटरपोलेशन, इंटरपोलेशन क्या होता है भला? आप सीक्वेंस में जाते रहें, जो पहली है और मिसिंग से, मिसिंग से पहली और मिसिंग के बाद वाली, उन दोनों की एवरेज लेके वहां पे लगा दें, इंटरपोलेट कर दें उसे। ठीक है, आप ये अज्यूम करें कि उनका लीनियर ट्रेंड है, अगली और पिछली का एवरेज लेके वहां पे लिख दें कि यहां पे ये होगी।
Then you can have an algorithm जिसका नाम है के नियरेस्ट नेबर। आप में से कितने लोगों को पता है के एन एन का? ग्यारह घंटे वाली वीडियो के अंदर ये जरूर है, अगर किसी ने देखी है, नहीं देखी तो इंशाल्लाह हम इसको दोबारा पढ़ेंगे। के नियरेस्ट नेबर्स ये एक एल्गोरिथम है, ये ऑटोमेटिकली सबसे ऑप्टिमम वैल्यू missing वैल्यू की जगह पे खुद ही इंप्यूट कर देते हैं। One of the best ways I would say. Then हमारे पास है मल्टीवेरिएट imputation. आप क्या करते हैं, आप सारे कॉलम्स की बेस पे उस वैल्यू को इंप्यूट कर देते हैं। जितना डेटा आपके पास पड़ा है, मिसाल के तौर पे हमारे पास डेटा है एक बंदे का जिसका नाम है जॉन, ठीक है। जॉन की एज है 55, हाइट उसकी 6 फीट है और वेट उसका 80 केजी है। दूसरी साइड पे आ जाता है हमारा बशीरा। अब बशीरे की जो वेट है वो मिसिंग है, बाकी चीजें पड़ी हुई हैं। तो हम क्या करेंगे, जॉन और इस तरह के बाकी लोगों का आइडिया लेके जिसकी एज और उसकी एथनिसिटी बशीरे के साथ मिलती होगी, हम उनका वेट यहाँ पे लिख देंगे। This is called multivariate imputation, यानी कि सारे कॉलम्स की बेस पे या कुछ कॉलम्स की बेस पे एक स्पेसिफिक सेल को इंप्यूट करना। देन हमारे पास आता है multiple imputation by chained equation. ये एक मेथड है जिसको माइस बोलते हैं। चेन्ड इक्वेशन यानी कि एक इक्वेशन लगाई, दूसरी लगाई, तीसरी लगाई, चौथी लगाई, सभी का एवरेज लेके आप वहां पे लिख देते हैं। मैं एक मिसाल देता हूं, अब मीन median मोड की चेन बना के यहां पे वैल्यू लिख दें, chain of different things. Then the tenth one is, बड़ा मशहूर नाम है, काम है इसका, डीप लर्निंग बेस्ड imputation, यानी कि न्यूरल नेटवर्क्स को यूज करें और उनके ऑटो इनकोडर्स की बेस पे, जो एक मशीन लर्निंग मेथड ही है, एट द एंड मैं आपको पढ़ाने वाला हूं ये भी, to capture the pattern and impute missing values. तो हम इसको प्रिडिक्ट करके वहां पे इंप्यूट कर देते हैं। ये जनाबे वाला 10 मेथड्स ऐसे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। जो ज्यादातर यूज होता है मशीन लर्निंग में वो के नियरेस्ट नेबर है, और जो मीन median मोड वाला ये यूजुअली eda के अंदर यूज होता है। लेकिन आप खुद सोचें, टाइटैनिक के डेटा में एक एज मिसिंग है और बाकी सारे कॉलम हमें बता रहे हैं कि, कि वो बच्चा था कोई 6 माह का या 8 माह का, ठीक है, बाकी सारे कॉलम बता रहे हैं। अब अगर आप उसे एवरेज के साथ एज को रिप्लेस कर दें तो क्या बनेगा उस डेटा का?
एवरेज तो हमारी आ रही है थर्टी ईयर्स, और वो बच्चा मल्टीवेरिएट की बेस पे हमें पता लग रहा है कि छह से आठ माह का बच्चा था टाइटैनिक में, तो आपका डेटा खराब नहीं हो गया? इस वजह से ये दस के दस मेथड्स में से कौन सा चूज करके आपने अप्लाई करना है, दैट मैटर्स अ लॉट। और वो डिपेंड करता है आपकी सोच पे, आप कितना डीपली डेटा को स्टडी कर रहे हैं। मैंने इस वजह से कल बोला था डेटा को फील करें, डेटा को देखें क्या ट्रेंड चल रहे हैं। जितना डेटा के देख के आगे चलेंगे उतना आपको ज्यादा समझ आएगी इसकी। ठीक है जी, यहां तक आपको क्लियर हो गया कि टेन मेथड्स हैं हमारे पास और इन दस के दस मेथड्स को हम अप्लाई कर सकते हैं। अब बाय द वे अगर आप सिर्फ ये लिखें ना how to impute missing values using mean method in pandas, ChatGPT ने उठा के आपको सीधा कोड दे देना। अगर साथ ये भी लिख दें कि मैं टाइटैनिक के डेटा में एज को इंप्यूट करना चाह रहा हूं, वो भी आपको मिल जाएगा। So that's not a big deal, लेकिन हम उसको खुद से भी करेंगे। ठीक है जी, हाँ जी, यहां तक क्लियर हो गया आपको जी क्या होती है imputation null values की, missing values की। अब एक आपकी छोटी सी असाइनमेंट, missing values के कौन कौन से नाम हैं, मैंने कल भी आपसे पूछा था। मैंने चैट इस वजह से बंद किया, आप लोग ना मेरी नहीं सुनते, अपनी सुनाते रहते हैं। फिर अब मैं ओपन कर देता हूं, आप मुझे बताइएगा कि missing values को हम और किन किन नामों से पुकारते हैं। शीदा कहते हैं, बशीर कहते हैं, भोला कहते हैं, क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं null values. नल मतलब नो वैल्यू। इसको नैन भी बोलते हैं, नैन मतलब नॉट अ नंबर। इसको एन ए भी बोलते हैं, ठीक है। इसको हम एम्प्टी सेल भी बोलते हैं, नॉट एप्लीकेबल नहीं बोलते, नॉट एप्लीकेबल और चीज होती है, ठीक है। और ये कोडिंग पे डिपेंड करता है, नॉट अवेलेबल कह सकते हैं। ओके, तो ये कुछ इसके नाम है, आपने इसके अलावा भी देखना कौन कौन से। ये छोटी सी आपकी असाइनमेंट है। होपफुली अब आपको समझ आ गई होगी कि मिसिंग वैल्यू imputation हम किस तरीके से करते हैं, राइट जी। Obviously we need to do the coding part as well, we will do that.